हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं आरोपी ने दो दिन पूर्व शिव गंज में एक महिला के गले की चेन खीची थी लेकिन उसे काम्याबी नहीं मिली मामले को लेकर पुलिस की ततपरता से शातिर चोर पुलिस के हत्ते चड़ा पुलिस ने सर्फरास पुत्र अलाव दिन शेक जाती मुसल्मान उम्र 38 साल निवासी रूम नंबर दोस्तो तीन सेक्टर सोलर डीमाट जवल कोली वाडा घंसोली गाव हाल साई अपाटमेंट नाम देव भोईर चेल तलावली गाव पुलिस थाना रबाले नवी मुंबई थाना महाराश को गिरफतार किया आरोपी से चेंस नेचिंग की और भी वारदारते खुलने की संभावना है सी आई रवींदर सिंग खिंची की अनुसार प्राथी रमेश कुमार पुत्र धर्मचेंदर जी जाती अगरवाल उम्र 56 वर्ष निवासी अगरवाल महला सुमेरपूर ने सोलो जुलाई को थाने में रिपोर्ट पेश कर बताया कि मेरे बड़े भाई महिंदर अगरवाल वो उनकी पतनी संतोश अगरवाल रोजाना सुमेरपूर मेन बजार से मौर्निंग वाक पर जाते थे सोलो जुलाई को सुबह करीबन 6 बचकर 45 मिनट पर मेन बजार से पैदल गुजरते वक्त बहरू चोक साइड से पीछे से एक सफेद रंग की शर्ट पहने बाईक सबार युवक ने संतोश अगरवाल के पास से गुजरते उनके गले में हाट डालकर सोने की करीब धाई तिन दोले की चेन खीच कर लेकर बाईक को तेज रफतार से भाग कर फरार हो गया सीसी टीवी में कैद हुलिये के आधार पर पूलिस टीम ने आरोपी की तलाश में लगातार 15 दिन तक दिन रात मेहनत करके अथक प्रयासों से तकनीकी सहायता वा मुक्वीरी सूचना से चेन स्न दोले के समय रेंकिकर मॉर्निंग वाक पर महिलाओं के गले में पहनी सोनी की चेन तोड़कर फरार हो जाता था शनिवार को भी वह इसी फिराक में घूम रहा था वह वार्दात को अंजाम देकर मुंबई भागने के फिराक में था उन्होंने बताया कि आरोपी मुंबई ज सुबद 6 बजे से 10 बजे तक संदिक्तों पर विशेश निगरानी कर आरोपी को धरदबोचा आरोपी ने पुर्व में लूट की करीब एक दर्जन से अधिक वार्दातों को अंजाम देना कबूल किया है आरोपी पुलिस थाना राबाले नवी मुंबई महराष्ट का पुर्व ने बताया कि आरोपी से पूष्टा जारी है जिसमें चेंस नेचिंग की और भी वार्दाते खुलने की संभावना है इनकी रही विशेश भूमिका सुमेरपूर में हुई चेंस नेचिंग की संसनी खेश वार्दात को देखते हुए पुलिस अधिशक द्वारा गठित की गई जिसमें कॉंस्टेबल गोकूल रामवर टिकम चंद द्वारा तक्नी की सयोग से वह मुखवीर तंत्र के आधार पर आरोपी को गिरफ्तार करने में महत्वपूर भूमिका निभाई वही शिवगंज पुलिस कॉंस्टेबल चंदर सिंखा भी सयोग रहा जार टिवी के सुमेर पूर से संभूलाल परमार की रिपोर्ट